शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी। शिक्षा विभाग कक्षा 6 से 12 तक लगभग 70,000 शिक्षक भर्ती के लिए आरक्षण रोस्टर क्लियर करा अक्टूबर प्रथम सप्ताह में रिक्ति बीपीएससी को भेज देगा। 15 अक्टूबर तक शिक्षक भर्ती के लिए वैकेंसी बीपीएससी से जारी हो जाएगी। शिक्षा विभाग ने कक्षा 6 से 12 के शिक्षकों के पद जिलावार आवंटित कर दिया है। आवंटित पदों को आरक्षण रोस्टर क्लियर कर शिक्षा विभाग ने जिलों से मांगा है। इस सप्ताह जिलों से रोस्टर क्लियर होकर रिक्ति आने की उम्मीद है। माना जा रहा है कि द्वितीय चरण में शिक्षक भर्ती की रिक्ति 70,000 से बढ़कर 1 लाख या इससे अधिक भी हो सकती है। कारण है कि प्रथम चरण में कक्षा 11-12 में लगभग 57,000 रिक्ति है। इसमें आवेदक ही 42,000 हैं, यानी सभी पद नहीं भरने की स्थिति में ये पद दूसरे चरण की वैकेंसी में जुड़ेंगे। कक्षा 9 और 10 में भी विषयवार रिक्ति की तुलना में अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या नहीं रहने से पद रिक्त रहेंगे, जो दूसरे चरण की भर्ती से जुड़ेंगे। शिक्षा विभाग सहित विभिन्न माध्यमों से बीपीएससी को शिकायत मिली थी कि इस बार शिक्षक भर्ती परीक्षा में पूछे गए प्रश्न अधिक कठिन थे, इसलिए तय किया गया कि आगामी परीक्षा में प्रश्न अपेक्षाकृत हल्का होगा। वैकेंसी के साथ ही सिलेबस भी जारी कर दिया जाएगा। प्रश्न पत्र सेट कराने में इसका ध्यान रखा जाएगा कि अधिक कठिन प्रश्न नहीं पूछे जाएं। अक्टूबर मध्य में पहले कक्षा 11-12 के शिक्षक, फिर 9-10 और अंत में 1 से 5 तक के शिक्षक भर्ती का रिजल्ट जारी होगा। अतुल प्रसाद अध्यक्ष बीपीएससी अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में बीपीएससी को रिक्ति भेजेंगे। जिलों से आरक्षण रोस्टर क्लियर कर रिक्ति भेजने को कहा है। अक्टूबर के प्रथम सप्ताह में रिक्ति बीपीएससी को भेज देंगे। Bureau report, Deswa news.